नेक्स टॉपिक है हमारा सर रेलवे और डिफेंस कांपनीज सर इन में बहुत तेज मूव देखने के लिए मिला है मार्केट में हमने एक एनायलेसिस किया जिसमें से 30 में से 20 सेंसेक्स की कंपनिया चली नहीं रही है 66% मार्केट चल नहीं रहा है केवल 34% या 33% हम कह सकते हैं कि कंपनीज ने इंडेक्स को ड्राइब किया हुआ है सेम केस सर मिट कैप स्माल कैप में है सेक्टोरल है कि 70% सेक्टर चल नहीं रहे है 30% यह जो कॉंट्रिबूट कर रहे हैं वो कॉंट्रिबूशन वाले जो सेक्टर है उसमें रेलवे और डिफेंस रोज खड़े हो जाते है रोज यह सभी काउंटर तेजी से चलने शुरू हो जाते है मौनिंग में यह कमफर्टिंग जोन आ जाता है सर पहले मैं शुरू बात करता हूँ एस्टर माइक्रो से आज ही बहुत तेज चला शेयर क्या करें सर अगर आप दूसरे बड़े कंपनी जैसे बारत इलेक्ट्रोनिक्स मासगाव डॉक या गार्डन शिप्याड को कंपेर करें तो मेरे क्याल से यहाँ पर आप बोल्ड करें पर फ्रेश खरीदारी का मौका अभी नहीं है इस लेवल पर बाइंग डेफिनेटली अड़्वाजबल नहीं बिलकुल अगर पिछले एक साल की बात करें तो यह शेयर तीन गुना हो चुका है और इन लेवल्ड पर अब होल्डी कर सकते हैं बाइ तो फ्रेश नहीं मनता है सर का मानना है सर जुपिटर वैगन यह इस कौटरली रिजल्स के बाद से चलना शुरू हुआ और अभी तक चलता ही जा रहा है क्या करें सर यह देखें वैगन की कंपनिया में दो तीन क्लियर्स है एक तो टिटागर वैगन है उसके बाद टेक्समैको रेल है और उसके बाद यह जुपिटर वैगन है वैगन्स अनुमान है कि इस बार गॉर्मेंट नए वैगन्स की ओर्डर देगी अल्रेडी जुपिटर वैगन हो या टिटागर वैगन हो इनके पास कम से कम देड़ दो साल की ओड़र भूख अभी भी प्रेजट है तो मार्केट को एक अनुमान लग रहा है कि शायद यहां से भी अच्छी बड़त आई ही तो मेरे कहले देगे वैगन एक ऐसा स्पेस है जो प्लियर्स लिमिटेड है और डिमांड काफी जादा है उस पॉइंट ऑव यूसे जुपिटर वैगन नंबर्स भी अच्छे हैं आने वाले समय में अगुप कुले FI 25 भी काफी अच्छा रहेगा तो यहां पर होल्ड करने की राहे रहेगी अगर मान के चलिए कि 525-530 तक यह स्टॉक आता है तो यह थोड़ा सा खरीदने का मोका आपको बहुत जी बिलकुल तो यहां पर जो थोड़ा भी निचले इस तरों पर आता है तभी खरीदने का मोका है वैसे एक काउंटर का मैं चार्ट देख रहा था 100 उपीज था यह करीब लास्ट यर इसी समय पर और अभी 566 उपे हो चुका है करीब 5 गुना बढ़ चुका है तो एक अच्छा खासा मूव इस काउंटर पर अल्रेडी आ चुका है सर पारस डिफेंस इस पर आपका व्यू सर यह पारस डिफेंस में म होल्ड करने की राय आला कि देखे स्टॉक बूसरे डिफेंस स्टॉक के मुकाबल में ज्यादा चला नहीं है और हमारा मानना है कि देड़ साल का अगर कोई व्यू रखता है बारा से पंदरा या अठ्रा मेने का तो करीबन ग्यारा सो ग्यारा सो पचास का एक लेवल आपको महां पर ही आपको एंटर करना है सर्थ टीटागर वैगन इस काउंटर पर भी हमने देखा कि मल्टी वैगर रिटरन मिले हैं और अब इस काउंटर पर निवेश करना में कमफ़र्ट है या नहीं मुझे लगता है कि अभी जो इन्वेस्टर इस कंपनी में इस प्राइस पर निवेश करेगा ना उसको आलफा बिलेगा नहीं वो कंपाउंडर होगा आप 15% का अफसेड मान के चलिए कि आपको मिल सकता है क्योंकि इंडस्ट्री टेल्वेंट काफी क्वाजिटिव है और बुग अच्छी है इनको मेट्रों के ओर्डर मिले हैं रेलवे से वैगन्स के ओर्डर मिले हैं तो कंपनी इंटरनाशनली भी काफी अच्छा पाम कर रही है तो कंपनी ग्रो करेगी लेकिन इस लेवल से आपको 15% का रिटरन मिलेगा जो पहले के रिटरन आपको मिले हैं जो नि備शक को मिले वह शायद आपको नहीं मिलेंगे तो वो बात धियान में रखिए कि ये ज़्यादा से ज़्यादा एक अगंपाउ में expected थी, वो already counter कर चुका है, क्योंकि मैं इस company का भी चार्ट देख रहा था, ये counter करीब पिछले दो साल में बहुत तेज चला, करीब तीन से चार, चार चार गुना हो चुके हैं ये shares Sir, IRFC, इसकी भी यही हाल है? तेकि IRFC में सबसे बड़ा जो positive और negative दोनों है कि इसका एक ही customer है और वो है Indian Railways, और करीबन 40% जो railway का capital expenditure होता है, वो IRFC fund करता है, तो मेरी ख्याल से देखिए IRFC एक ऐसी company है, जहां पर उनको special tax benefits भी मिलते हैं, और उनको business assured होता है, पहले तो ये stock dividend yield के लिए माना जाता था अब बहुत सस्ता था, पड़ अभी ये dividend yield का मामला relevant नहीं है मेरी ख्याल से यहां पर भी तेड़ दो साल का अगर आप नजरिया लगते हो तो definitely इसमें अच्छी कासी कमाई होगी क्योंकि देखिए railway capex तो अभी हर साल बढ़ने वाला है, गवर्मेंट ने काई कि 5 लाग क्रोर का जो expenditure है वो अगले 3-4 साल में वो spend करना चाते हैं तो उसका benefit definitely IRFC को मिलेगा तो यहां पर hold करिये अगर कोई reasonably अच्छा correction आता है तो यह खरीदने के मौके बनेंगे करीबन 800 रुपे तक आता है तो definitely करिजने का मौका बने जी, सर नेक्स counter IRIDA इस पर काफी सवाल भी आते हैं लेकिन इसमें दो ख़बर भी आई अभी एक पहले खबर आई थी कि इसमें कि यह solar energy जो rooftop पर लगेंगी जो solar panel लगेंगे उसको भी finance करने के business मोतरेगी retail level पर तो ये एक अच्छा कारोबार बन सकता है अगर companies को aggressively काम करें लेकिन उसके साथ-साथ एक खबर और भी आगे कि company का FPO भी आ रहा है सर कैसे अब इसको देखना चाहिए FPO इन लेवल्स पर जब की company का IPO double digit में आता है 30 रुपीज की रहिन में आता है और जब वहां से 5-6 गुना हो जाता है उसके बाद हम देखते हैं कि ये counter अब इस level पर अगर सरकार divest करती है तो सरकार को ज़्यादा मुनाफ़ा होगा या निवेशकों को शेयर लेकर मुनाफ़ा ज़्यादा होगा मेरे काल से देखिए सरकार भी बहुत होशियार है सरकार भी पैसा बनाना चाहते है तो अबिसली इसमें सरकार का इनिशली बेनेफिट ज़रूर होगा लेकिन इरेडा एस जैसी कंपनी को आपको कम से कम 2-3 साल के नजरिया से देखना है क्योंकि ये दंदा काफी बड़ा है इसमें जो रन्वे है वो बहुत बड़ा है तो आप 6 मेना और सालवर का नजरिया न लेते हैं अगर 2-3 साल का नजरिया लेते हो तो डेफिनेटली इसमें जब FPO अनाउंस होगा अगर वासा करेक्ट होगा तब ही खरीद में के मौके बिलेगी और मेरे ख्याल से देखिए अच्छी कंपनी में अगर FPO आता है तो और जब आपको नॉर्मल सेलिंग दिखती है FPO के टाइम पे तो वो अच्छा मोका होता है अगर आपको लंबा निवेश करने तो कंपनी अच्छी है और अभी इस प्राइस पे जिनके पास है वो होल्ड करें क्योंकि विजिबिलिटी अटलिस आने वाले देड़ दो साल के लिए तो काफी बढ़िया लगरे ये सोलर पैनल का दंदा भी अगर शुरू करते हैं तो इसमें इनको काफी अच्छा बिजनस मिले जी सर सेम IRCTC IRCTC जब IP वाया था तब उसको वैलिशन नहीं मिली थी लेकिन लिस्ट होने के बाद बढ़ी अच्छी वैलिशन मिली लेकिन पिछले काफी समय तक जब रेलवे काउंटर चल रहे थे ये एक ऐसा रेलवे काउंटर था जो उतना नहीं चला लेकिन अब थोड़ा चलना शुरू हो गया है क्या करें सर ने मेरे क्यास देखिए पूरे रेलवे स्पेस में ये काफी अट्रक्टिव लग रहा है मुझे लगता है कि देखिए ल कोईड के बाद तो नॉर्मल सी पूरी तरह से आई है तो मुझे लगता है कि लंभी एवदी के लिए ये लेवल पे निवेश करने में कोई हर्ज नहीं है करेवन बारा सो बारा सो पचास का भी फेर वेल्यू बन सकता है पट उन्हीं इन्वेस्टर्स के लिए जो कम से कम द अभी मार्केट जो ट्रिगर दिख रहा है वो यह कि शायद बीमल में कोई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर को बेचने वाले हैं तो तब तक मेरे कहल से स्टॉक एक थोड़ा थोटे रेंज में रहेगा अला कि इनका बिजनस बहुत प्रॉमिसिंग है जो वैगन का बिजनस ह प्लस डिफेंस का बिजनस है इसमें तो कोई डाउट ने कि काफी वैल पोजिशन है लेकिन स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर का नाम आता है तो वैल्यूएशन कितना होगा और इन्वेस्टर होगा ये बातों से स्टॉक में अच्छी रिरेटिंग देखने को मिलेगी तो जि रगता है कि सर वैल्यूएशन सरकार स्मार्ट हो गई है तो अच्छी वैल्यू पर बेचेगी बिल्कुल आइटिक देखिए गौवर्मेंट भी चाहती है कि पैसा बनाए और डेफिनेटली गौवर्मेंट अभी पुराने गौवर्मेंट की जैसा नहीं है गौवर्मेंट मैं मुझे लगता है कि काफी भरपूर ग्रोथ अभी भी आना बागता है बिल्कुल नेक्स काउंटर सर बीएल पर आपका व्यूवर्में मुझे लगता है कि अभी भी काफी अच्छा एट्रेक्टिंग लेवल पर है क्योंकि जिस प्रकार के नतीजे कंपनी ने डिक्लेर क के लिए और अभी जो करण्टियर की ओर्डर करीवन पच्छतर हजार क्रोर है कंपनी बिल्कुल करजा मुक्त है कंपनी का करीवन साड़े चार हजार क्रोर का उन्होंने ऑपरेटिंग कैश लोग जेनरेट किया है सबसे बड़ी बात कंपनी के बास देड़ दो साल का पेक्षा रही इसमें एक ही दिक्कत है कि जो एक्जिक्विशन होता है इन ओर्डर का वो थोड़ा लंबा लगता है तो यह बात निवेश करने का मौका है और चार हजार करोर के करीब का कंपनी प्रॉफिट अरन करती है एक साल में तो यह बहुत इंपोर्टन है और काफी अच्छा रेवन्यू करीब 20,000 करोर से जादा का रेवन्यू है बहुत अच्छे पनेंचल है कांपनी के सर इस कैटिगरी का लास्ट कांटर है इस कांटर ने भी लिस्टिंग के बाद से सर धूम मचा रखी है और निवेशक इसको छोड़ना नहीं चाहते क्या यह लेवल है चोड़ने वाले या अभी भी पकड़े रहना चाहिए इस कांटर को? मेरे ख्याल से अगले देट दो साल में और भी अच्छे आने की उबीद है यह से कंपनीज में मैं वापस दोराँगा कि यह कंपाउंडर्स जब अभी इसमें आलफा नहीं बड़ आपको 15-20% का रिटर्न शायद साल में मिलेगा वही आपके लिए सबसे आईडिल है बिलकुल तो अवराल सार ने जो बताया कि रेल्वे और डिफेंस काउंटर में अगर एक अलफा नहीं मिलेगा अलफा का मतलब है कि आपको एक मार्केट को बीट करने वाला रिटर्न नहीं मिलेगा मार्केट जैसा रिटर्न मिल जाएगा आपको 15-20% वाला और क्योंकि यह शेयर काफी चल चुके हैं इसलिए अभी इन में 15-20% से ज़्यादा रिटर्न एक्सपेक्ट ना करें सार ने बीईल को लेकर जरूर पॉजिटिव बताया कि इसको इन लेवल्स पर बाय कर सकते हैं बाकी शेयर उसमें अभी होल्ड करने की नीती अपनानी चाहिए